भारत माता की भारत माता की त्रेलंगरा की गवर्नर तमिल साइज सौंदर राजन जी केंद्रिय मंत्री मनलल के मेरे साथी अस्वीनी वैश्णव जी इसी तेलंगना की धरती के पुत्र और मंत्री परिशद में मेरे साथी त्री जी किशन रेड़ी जी बहुत बड़ी संख्या में आये हुए तेलंगना के मेरे प्यारे भाईयों और बहनों प्रियम मैना सोधरा सोईदरी मनुलारा मी अन्री की नरुदै पुर्वार नमस्कार मिलू महान क्रांति कारियों की धरती तेलंगना को मेरा शत्शत्प्रणाम आज मुझे तेलंगना के विकास को और गती देने का पुनह सवभाग्य मिला खोड़ी देर पहले ही तेलंगना आंधर प्रदेश को जोडने वाली एक और वंदे भारत ट्रेन को हरी जंडी दिखाई गई है ये आधुनिक ट्रेन अब भाग्य लक्ष्मी मंदिर के शहर को बगवान स्री वेंकटेश्वर धाम तिरुपती से जोडेगी यानि एक प्रकार से ये बंदे भारत एक्प्रेस आस्था आधुनिक्ता टेक्नोलोजी और टुरिजम को कनेक्ट करने वाली है इसके साथ ही आज यहाँ 11,000 करोड रुपिय से अधिक के प्रोजेक्स का लोकारपन और श्रान्याथ हुआ है ये तिलंगना की रेल और रोड कनेक्टिविटी से जुडे प्रोजेक्स हैं हेल्थ इंफ्राश्च्टर से जुडे प्रोजेक्स हैं मैं विकास के इन सभी प्रोजेश के लिए आपको तेलंगना की जनता को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, शुब कामणाय देता हूँ साथियों, तेलंगना को अलग राज्य मने करीब करीब उतना ही समय हुआ है, जितने दिन केंद्र में एंडिये की सरकार को हुए है तेलंगना के निर्माण में, तेलंगना के गठन में, जिन्ड सामान्य नागरी को ने, यहां की जनता जनार्दन ने, योगदान दिया है मैं आए फिर एक बार, कोटी-कोटी जनों को आदर पुर्वक नमन करता हूँ तेलंगना के विकास को लेकर, तेलंगना के लोगों के विकास को लेकर, जो सपना आप ने देखा था तेलंगना के नागरी को ने देखा था, उसे पूरा करना, केंद्र की एंडिये सरकार, अपना करतव्य समझती है हम सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास के मंत्र को लेकर के आगे बढ़ रहे हैं हमने पूरा प्रयास किया है, कि भारत के विकास का जो नया मोडल बीते नव वर्षों में विक्सित हुआ है, उसका लाप तेलंगणा को भी जादा से जादा मिले इसका एक उधारन हमारे शहरों का विकास है, बीते नव वर्षों में हाइदराबाद में ही करीब सब्तर किलोमेटर का मेट्रो नेटवर्क बनाया गया है हाइदराबाद मल्टी मोडल ट्रांस्पोर्ट सिस्टिम MMTS पर भी इस दोरान तेजी से काम हुआ है आज भी यहाँ तेरा MMTS सर्विश शुरू हुई है MMTS का तेजी से विस्तार हो इसके लिए इस वर्क के केंद्र सरकार के बिजेट में तेलंग अना के लिए छैसो करोड उपी रखे गए है इससे हाइदराबाद, सिकंद्राबाद सहीद आसपास के जीलों के लाखो साथियों की सुविधा और बढ़ेगी इससे नए बिजनेस हब बनेंगे नए इलाकों में इन्वेस्टमेंट होना शुरू होगा साथियों सो साल में आई सबसे बड़ी गंबीर महामारी और दो देशों के युद्ध के बीच आज दुनिया भर की अर्थे बबस्ताओं में बहुत तेज गती से उतार चड़ाव हो रहा है इस अनिश्चित्ता के बीच भारत दुनिया के उन देशों में से एक है जो अपने इंफ्रासेक्टर को आधुनिक बनाने के लिए रेकोर्ड निवेश कर रहा है इस साल के बजेट में भी दस लाख करोड रुपिये आधुनिक इंफ्रा के लिए एलर्ट किये गए है आज का नया भारत 21 वी सदी का नया भारत तेजी से देश के कौने कौने में मोडन इंफ्रा बना रहा है तेलंगना में भी बीते नव वर्षों में रेल्वेश बजेट में लगभग सत्रा गुना की वृद्धी की गई है अभी अस्विनी जी आकड़ा दे रहे थे इसे नई रेल लाइन बिछाने का काम हो रेल लाइनों की डबलिंग का काम हो या फिर इलेक्ट्रिफिकेशन का काम हो सभी कुछ रिकॉर्ड तेजी से हुआ है आज जिस सिकंद्राबाद और महबुब नगर के बीच रेल लाइन की डबलिंग का काम पूरा हुआ है वो इसी का उदाहरन है इस से हैद्राबाद और बैंगलोरू की कनेक्टिविटी भी बहतर होगी देश भर के बड़े रेल ले स्टेशनों को आधोने एक बनाने का जो अभियान शुरू हुआ है उसका लाब भी तेलंगना को मिल रहा है सिकंद्राबाद रेल्वे स्टेशन का अभिकाज भी इसी अभियान का हिस्सा है साथियों रेल्वे के साथ ही केंद्र सरकार द्वारा तेलंगना में हाइवे का नेटवर्ग भी तेजगती से विक्सित किया जा रहा है आज चार हाइवे प्रोजेस का सिलान नयास यहां हुआ है तेइस सो करोड की लागत से अकल कोट करनोल सेक्शन को हो तेरा सो करोड की लागत से महभूम नगर चिंचोली सेक्शन का काम हो करिम नव सो करोड रुपे की लागत से कलवाकुर्ति कॉलापूर हाइवे का काम हो 2700 करोड की लागत से खंबम देवरापेले सेक्षन का काम हो केंद्र सरकार तेलंगरा में आधुनिक नेशनल हाइवे निर्मान के लिए पूरी शक्ती से जुटी है केंद्र सरकार के निरंतर प्रयास की वज़े से आध तेलंगरा में नेशनल हाइवे की लंबाई दो गुनी हो चुकी है साल 2014 में जब तेलंगरा काम निर्मान हुआ था तब यहां 2500 किलोमेटर के आसपास नेशनल हाइवे थे आध तेलंगरा में नेशनल हाइवे की लंबाई बढ़कर के पाँच हजार किलो मिटर पहुँच गई इन वर्षों में केंदर सरकार ने तेलंग अना में नेशनल हाइवे बनाने के लिए करीब करीब 35,000 करोड रुपिये खर्च किये हैं इस समय भी तेलंग अना में साथ हजार करोड रुपिये के रोड प्रोजेक्स पर काम चल रहा है इसमें गेम चेंजर हाइदराबाद रिंग रोड का प्रोजेक्ट भी शामील है साथियों केंदर सरकार तेलंग अना में इंदस्ट्री और खेती दोनों के विकास पर बल दे रही है टेक्स्ट्राइल ऐसा ही उद्योग है जो किसान को भी और मदूर को भी दोनों को बल देता है हमारी सरकार ने देश भर में साथ मेगा टेक्स्ट्राइल पार्क बनाना तैक किया है इन में से एक मेगा टेक्स्ट्राइल पार्क तेलंगना में भी बनेगा किस्ट्रे युवाओं के लिए नए रोजगार का अंदिर्माण होगा रोजगार के साथ साथ तेलंगना में शिक्षावर स्वास्त पर भी केंद्र सरकार बहुत निवेश कर रही है तेलंगना को अपना एम्स देदे को सोभाग्य हमारी सरकार को मिला है एम्स बीबी नगर से जुड़ी अलग-अलग सुविधाओं के लिए भी आज काम शुरू हुए है आज के ये प्रोजेक्ट तेलंगना में इज अप ट्रावेल, इज अप लिविंग और इज अप दूइंग बिजनेस तीनों को बढ़ाएंगे हाला कि साथियों केंद्र सरकार की इन कोशिशों के भीश मुझे एक बात के लिए बहुत पीड़ा है बहुत दुख होता है, दर्द होता है केंद्र के जाधातर प्रोजेक्ट में राज्य सरकार से सयोग न मिलने के काराण हर प्रोजेक्ट में देरी हो रही है बिलंब हो रहा है इससे नुक्षान तेलंगना के लोगों का आप लोगों का हो रहा है मेरा राज्य सरकार से आगर है कि व्यों विकास से जुड़े कारियों में कोई बाधा ना आने दे विकास के कारियों में तेजी लाएं बाई और बहनों आज के नए भारत में देश वास्यों की आशाए आकांशाए उनके सपने कूरे करना हमारी सरकार की प्रात्विक्ता है हम दिन राद मेहनत करके इसी कोशिश में जुटे हैं लेकिन कुछ मुठी भर लोग विकास के इनकारियों से बहुत बोखलाए हुए हैं ऐसे लोग जो परिवारबाद भाई भतिजाबाद और प्रश्टाचार को पोशित करते रहे उन्हें इमानदारी से काम करने वालों से परेशानी हो रही है ऐसे लोगों को देश के हित से समाज के भले से कोई लेना देना नहीं है ये लोग सिर्फ और सिरफ अपने कुनवे को फलता फुलता देखना पसंद करते हैं हर प्रजेक में हर इन्वेस्टमेंट में ये लोग अपने परिवार का स्वार्थ देखते हैं तेलंगना को ऐसे लोगों से बहुत सतरक रहना जरूरी है भाई और भेनों ब्रस्टा चार और परिवारबाद एक दूसरे से अलग नहीं है जहां परिवारबाद और भाई बतीजावाद होता है बही से हर प्रकार का करप्षन फलना फुलना शुरू हो जाता है परिवारबाद बहुशवाद का मूल मंत्र ही सब चीजों को कंट्रोल करना होता है परिवारबादी हर जवस्ता पर अपना कंट्रोल रखना चाहते है उन्हें ये बिलकुल पसंद नहीं आता कि कोई उनके कंट्रोल को चलेंज करे आपको मैं कुदान देता हूँ आज केंदर सरकार ने डायलेग बेनिफिट ट्रांसपर डीबी की विवस्ता विक्सित किये है आज किसानों को विद्यार्थियों को छोटे व्यपारियों को छोटे कारोबारियों को आर्थिक मदद का पैसा सीधे उनके बैंक खाते में बेजा जाता है हमने देज भर में डीजिटल पेमेंट की विवस्ता बढ़ाई है आखिर ये पहले क्यों नहीं हो पाता था ये इसलिए नहीं हुआ क्योंकि परिवारवादी ताकते व्यबस्ता पर सिस्टिम पर अपना कंट्रोल छोड़ना नहीं चाहते थे किस लाभारथी को क्या लाब मिले कितना मिले इसका नियंत्राण ये परिवारवादी अपने पास रखना चाहते है इससे इनके तीन मतलब सकते थे एक इनके ही परिवार की जैजेकार होती रहे दूसरा करप्चन का पैसा इनके परिवार के पास ही आता रहे और तीसरा जो पैसे गरीब के लिए बेजे जाते है वो पैसे इनके ब्रस्ट इको सिस्टिम के अंदर बांटने के काम आ जाए आज मोदी ने ब्रस्टा चार की इसलिए जड़ पर प्रहार कर दिया है मुझे तेलंगना के भाई बेन बताइए आप जवाब देरना चाहिए अगर नहीं चाहिए एको ब्रस्टा चार से मुक्त करना चाहिए अगर नहीं करना चाहिए इतना ही बड़ा ब्रस्टा चारी हो कानूनी कदम उठाने चाहिए अगर नहीं उठाने चाहिए प्रक्षा चार्यों के खिलाब कानून को काम करने देना चाहिए कि नहीं करने देना चाहिए और इसलिए ये लोग तिल में लाए हुए है बोखला हट में कुछ भी किये जा रहे है कुछ दिन पहले तो ऐसे कई राजनिति इकदाल को अदालत में चले गए कौट के पास पहुँची रहे थे कि हमें सुरच्छा दो ये हमारे ब्रस्टाचार की कितावे कोई खोले नहीं कौट के पास गए कौट ने वहाँ भी उनको जटका दे दिया और का वापिस दे दिया भाई और बहनों जब सबका साथ सबका विकास की भावना से काम होता है तो सच्चे अर्थों में लोग तंत्रम मजबूत होता है तब बंची तो शोची तो पिड़ी तो को वरियता मिलती है और यही तो बाबा साव आमबेड कर का सपना था यही तो संविधान की सच्ची भावना है जब 2014 में केंद्र सरकार परिवार तंत्र की बेडियों से मुक्त हुई तो क्या परिणाम यहाँ यह पुरा देश देख रहा है बीते नव वर्षों में देश की ग्यारा करोण माताओं बेणों बेटियों को इज़दगर टॉयलेट की सुविधा मिली है इसमें तेलंगना के भी तीस लाग से अधिक परिवारों की माताएं बेहनों को भी यह व्यवस्ता मिली है बीते नव वर्षों में देश में नव करोण से अधिक ब्यानों बेटियों को उज़दगर का मुप्त गैस कनेक्शन मिला है तेलंगना के ग्यारा लाग से अधिक गरीब परिवारों को भी इसका लाब मिला है साथियों परिवार तंत्र तेलंगना सहीत देश के करोडों गरीब साथियों से उनका राशन भी लूट लेता था हमारी सरकार में आज असी करोड गरीबों को मुप्त राशन उपलब्द कराया जा रहा है इससे तेलंगना के भी लाखों गरीबों की भी बहुत मदद हुई है हमारी सरकार की नीतियों की वज़र से तेलंगना के लाखों गरीब साथियों को पाच लाख रुपिय तक के मुप्त रिलाशन की शुविदा मिली है तेलंगना के एक करोड परिवारों का लिए बार जनदन बैंक खाता खुला है तेलंगना के डाई लाख छोटे उद्यम्यों को बीना गरंटी का मुद्रा रुखुन मिला है यहाँ पाच लाख स्ट्रीट वेंडर्स को पहली बार बैंक लोन मिला है तेलंगना के चालिश लाख से अधिक छोटे किसानों को पी एम किसान सम्मान निदी के तहट लगबग नव हजार करोड रुपिये भी मिले यह वो वंचित वर्ग है जिसको पहली बार बरियता मिली है प्रात्पिकता मिली है साथियों जब देश तुष्टी करण से निकल कर सब के संतुष्टी करण की तरफ बढ़ता है तब सच्चा सामाजे गिनाय जन्म लेता है आज तेलंगणा सहीट पूरा देश संतुष्टी करण के रास्ते पर चलना चाहता है सबका प्रयास से विक्षित होना चाहता है आज भी तेलंगणा को जो प्रोजेक्ट मिले है वो संतुष्टी करण की भावना से प्रेरित है सबका विकास के लिए समर्पीत है आजहादी के अमरित काल में विश्षीद भारत के निर्बाण के लिए तेलंगणा का तेज विकास बहुत जरुरी है आने वाले पतीछ साल तेलंगणा के लिए भी बहुत महत्वफून है तेलंगना के लोगों को तुष्टी करण तता प्रस्ता चान में डुबी है हर ताकतों से ऐसी हर ताकतों से दूर रहना ही तेलंगना के भाग्य को निर्धारित करेगा हमें एक जुठ होकर तेलंगना से तेलंगना के विकास के सारे सपनों को पूरा कर रहा है इन सारे प्रोजेश के लिए एक बार फिर तेलंगना के मेरे प्यारे भाई और भाणों को मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ ये मेरे लिए अत्यन संतोष की बाप है इतनी बड़ी तादाद मैं इतनी बड़ी तादाद मैं तेलंगना के उजवल भविश्य के लिए थे लंगना के विकास के लिए आप हमें आशिरवाद देने के लिए मैं आपका रदै साभार बहुत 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 धनवार